तो गाइस ये खाड़ा आप देख सकते हो, इसको जब भी साफ़ करते हैं ना तो यहाँ पर बारिश होती है, चाहे हल्की हो चाहे भारी हो। तो गाइस अभी तो हम उस खाले के पास में जाके सिर्फ महाराज जी ने बात ही की थी कि बारिश हो जाती है इसको साफ जब हम करते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए बारिश शुरू हो चुकी है। हमने अभी ये आपको चमत्कार दिखा दिया, ये देख लीजिए काफ़ी ज़ोर से यहाँ पे बारिश होनी चालू हो गई है। तो गाइस ये है गुफा, आप देख लीजिए, इसका छोर का पता नहीं कहाँ पर है। तो ये देख लीजिए इतनी दूर से मैं आपको दिखा रहा हूँ और काफ़ी। तो गाइस आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये मंदिर, इसका आज कराएंगे आपको दर्शन। और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है। तो यहाँ पर एक बाबा जी भी रहते हैं जिन्होंने तीस साल से मौन व्रत, जिन्होंने मौन धारण कर रखा है। और यहाँ पर एक गुफा है जिसके अंदर इनसे पहले जो बाबा जी रहते थे उन्होंने शरीर समेत उस गुफा के अंदर गए थे, तो वो भी आपको दिखा। तो गाइस वीडियो के अंदर एंड तक बने रहिए। तो ये यहाँ के महंत जी और इनसे मंदिर के बारे में पूछते हैं। आपका शुभ नाम और ये मंदिर कितना पुराना है
रामदास। ये करीबन साढ़े चार सौ के आसपास में है।
और इस मंदिर के प्रसिद्ध मतलब किस वजह से इतना?
ये बाबा विशन दास जी इनके जो, जो प्रथम जो महंत हुए हैं बाबा विशन दास जी, वे बड़े तपस्वी संत बताए गए हैं। उनकी मान्यता है बावनी में आज भी प्रत्यक्ष है, ये आज भी प्रत्यक्ष है कि ओलावृष्टि नहीं होती।
जी जी।
और जो जो किसी को जल की इच्छा होती है, ट्यूबवेल वगैरह करवाना होता है, बोरिंग, तो यहाँ से भभूति जाती है बाबा जी की।
जी अच्छा।
और किसी के जैसे नाक में फुंसी है, गले से ऊपर का जो रोग ज़्यादातर, मुंह में छाले पड़ जाएं, टोनसन हो जाएं, आँख में जो वो निकलती है वो हो जाए, कोई मस्से वस्से हो जाए, तो उसका भी झाड़ा लगता है यहाँ पे।
जी
और एक बराबर में ही खड़ा है, उसको छांटते हैं, ये उसे छांटने से बारिश आ जाती है।
जी।
ये अब सावन की ग्यारह बारह का प्रोग्राम होता है इसमें। और एक वार्षिक होता है, मेला भरता है बहुत बड़ा, ये असोज की बारस को।
जी। आप कौन से गद्दी पर हो? ये कौन सी गद्दी?
मेरा ग्यारहवां नंबर है।
ग्यारहवां नंबर है।
हाँ,
और कोई आना चाहे तो एड्रेस इस मंदिर का?
एड्रेस तो यही है कि बुधौली है, बुधौली से हाँ ये सब दिखाई देता।
बुधौली गांव के अंदर है ना, सीकर जिला है ना, नीम का थाना
नीम का थाना तहसील है और जिला सीकर है।
सीकर। जी धन्यवाद आप। तो गाइस ये है विशंभर दास जी का मंदिर, यहाँ पर बोर्ड लगाया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से तो गाड़ी आप लेके आओ तो आ सकते हो। और ये सीढ़ियाँ अगर पैदल आना चाहते हो आप तो ये रास्ता है इधर से। और ये बोर्ड मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बारिश से थोड़ा धुंधला हो चुका है, तो यहाँ पर कुछ खास तो आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। और नीम का थाना के अंदर है ये मंदिर, नीम का थाना के पास में बुधौली गांव है, वहाँ पर है ये मंदिर। तो देख लीजिए ज़्यादा दूर नहीं है, नीम का थाना से तीन या चार किलोमीटर की दूरी पर है।
तो चलते हैं और आपको इस मंदिर के कराते हैं दर्शन। तो यहाँ से जाता है कुछ रास्ता और ऐसे कुछ पहाड़ियाँ हैं यहाँ पर और पास में ऐसे कुछ घर हैं। तो यहाँ पर मंदिर के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ ये मंदिर के बारे में लिखा हुआ है, वो आप पढ़ लेना। तो ये लिखा हुआ है इस मंदिर के बारे में, देख लीजिए आप, वीडियो रोक के पढ़ सकते हो। तो यहाँ से जाता है रास्ता और ये है मंदिर, तो आप देख सकते हो। और काफ़ी बड़ा मंदिर है ये। और यहाँ पे ये बड़ का पेड़ है और यहाँ पे ये नीम का पेड़ और पहाड़ पर ये मंदिर इतनी हाइट पर भी नहीं है, आने में इतनी दिक्कत नहीं होगी अगर आप आना चाहो तो। और ये देख सकते हो इन सीढ़ियों से हम आए थे यहाँ से। तो गाइस यहाँ पर एक गुफा, यहाँ पर बोर्ड लगा हुआ है, मैं आपको इसका दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए। तो वीडियो रोक के आप यहाँ पे ये पढ़ सकते हो इसके बारे में। और ये महाराज लेके जा रहे हैं हमें, तो चलते हैं।
ये तो दक्षिणी बालाजी हैं, दक्षिणमुखी।
देख लीजिए ये है बालाजी।
और यहाँ पे बाबा जी बिशन दास जी ने सशरीर इस ये गुफा है लंबी, इसका कोई अता पता तो है नहीं कितनी है।
अच्छा। अच्छा।
अब मौसम मतलब बच्चों की वजह से ये इसका छोटा रूप कर दिया, इसका छोटा सा रूप है।
अच्छा,
पहले ये बड़े रूप में थी।
यहाँ पे दे देखिए गुफा।
हाँ, ये आपको इसको भी हटा कर दिखा देता हूँ। बच्चों की वजह से ये हमने
एक बार ये देखो। तो गाइस ये है गुफा, आप देख लीजिए, इसका छोर का पता नहीं कहाँ पर है। तो ये देख लीजिए, इतनी दूर से मैं आपको दिखा रहा हूँ। और काफ़ी छोटी गुफा है, तो अंदर तो हम जा नहीं सकते, इसको बंद कर दिया गया है बच्चों की वजह से। और ये देख लीजिए, इसे बंद ही रखते हैं, सिर्फ वीडियो में दिखाने के लिए इन्होंने खोली थी।
खड़ा है, इसको सावन की बारस को ग्यारह बारह को प्रोग्राम होता है और इसको साफ सफाई करते हैं, हमन करते तो बरसात होती है।
जी। साफ करते हैं आती है।
हाँ, हमेशा ही, चाहे वो भारी आओ या हल्का हो, लेकिन बरसात जरूर आती है।
तो ये खाला
ये बाबा जी की मान्यता है।
तो गाइस ये खाला आप देख सकते हो, इसको जब भी साफ़ करते हैं ना तो यहाँ पर बारिश होती है, चाहे हल्की हो चाहे भारी हो। तो आप देख सकते हो ये है वो खाला और ये है वो गुफा जिसके अंदर बाबा जी शरीर समेत गए थे। इसे अब बंद कर दिया गया है, सिर्फ छोटी सी खुली रखी है, इसको कोई भी किसी को भी खोल के नहीं दिखाते, तो सिर्फ वीडियो के लिए इन्होंने खोल के दिखाया था। तो आप देख सकते हो। और यहाँ पर ये हनुमान जी की मूर्ति है, इसे भी आपको दिखा देता हूँ तस्वीर।
तो ये देख लीजिए चमत्कार ही है, ये जब भी इसे साफ़ करते हैं तब बारिश होती है। तो गाइज अभी तो हम उस खाले के पास में जाके सिर्फ महाराज जी ने बात ही की थी कि बारिश हो जाती है इसको साफ जब हम करते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए बारिश शुरू हो चुकी है। हमने अभी आपको चमत्कार दिखा दिया। ये देख लीजिए काफ़ी ज़ोर से यहाँ पे बारिश होनी चालू हो गई है। हम जस्ट उस खाले के पास में जाके आए थे, अंदर आने पर ये बारिश चालू हो गई है, आप देख सकते हो। और ये देख लीजिए कितनी अच्छी बारिश हो रही है। तो यहाँ का चमत्कार आप देख सकते हो। यहाँ पे जाने पे ही बारिश स्टार्ट हो गई है, पहले कोई भी बारिश का मौसम नहीं था। उसके बाद में आप देखिए बारिश चालू हो गई है और आप देख सकते हो चारों तरफ ऐसी ही बारिश हो रही है। तो यहाँ का चमत्कार आप देख सकते हो। अब चलते हैं ऊपर, आपको और दिखाते हैं मंदिर। तो देख लीजिए यहाँ पे काफ़ी सारे भक्त भी आए हुए हैं और यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से देखिए ऐसा कुछ नज़ारा है, चारों तरफ आपको पहाड़ दिखाई दे रहे होंगे, ये देख सकते हो। तो गाइज आप गाड़ी लेके आओ तो ये रास्ता है, आप देख सकते हो यहाँ से आता है। और जहाँ से मैंने वीडियो स्टार्ट किया था ये देखिए यहाँ से ओके। और ये यहाँ पर मैंने आपको बोर्ड की तस्वीर दिखाई थी, वहाँ तक जाता है ये रास्ता। तो अंदर से अब आपको दर्शन कराते हैं भगवान के, विशंभर दास जी के दर्शन कराते हैं जिनका ये मंदिर है। तो चलते हैं और आपको कराते हैं दर्शन। और आप आसपास का नज़ारा देख सकते हो, ये है पूरा गांव, बुधौली गांव है। और ये देख लीजिए आपको पहाड़ दिखाई दे रहा होगा काफ़ी ऊपर। और ये है यहाँ पर ये पहाड़, इस पहाड़ी पर मंदिर है बजरंगबली का, काफ़ी हाइट पर है। और ये मंदिर भी पहाड़ पर है पर इतनी ऊंचाई पर नहीं है। तो चलते हैं और आपको दर्शन कराते हैं। यहाँ से है इसका एंट्री गेट। तो चलते हैं और आपको कराते हैं दर्शन। यहाँ पे देखिए मंदिर के बारे में लिखा हुआ है, ये देख लीजिए। और ये एंट्री गेट, तो यहाँ पर एक घंटी वगैरह लगाई हुई है। तो गाइस ये है मंदिर, आप दर्शन कर लीजिए विशंभर दास जी का ये मंदिर। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, तो आप कर लीजिए दर्शन। ये विशंभर दास जी का मंदिर, ऐसा कुछ इसका गेट है। यहाँ से हमने आपको दिखाया है, काफ़ी दूर तक है ये मंदिर और अंदर से कुछ इस प्रकार का है, तो आप देख सकते हो। और ये है धूना, यहाँ पर प्रतिदिन तपस्या होती है, तो आपको मैं दिखा देता हूँ, देख लीजिए यहाँ पर होता है धूना। तो आप देख सकते हो यहाँ पर प्रतिदिन धूना होता है। तो ऐसा कुछ है ये धूना, आप देख लीजिए। और ऐसा कुछ है ये पूरा रूम, देख लीजिए। ऊपर छत काली हुई आपको दिखाई दे रहा होगी क्योंकि हमें हमेशा धूना होता है। और काफ़ी पुराना टाइम का ये देख लीजिए, गोबर से लिपाई की हुई इसकी। और ऐसा कुछ है ये।
ये दादू दयाल जी पंच से हुए हैं ये मोहन जी दफ्तरी जी के चेले थे बाबा विशन दास जी, ऐसा मान्य है ये जानकारी के अनुसार।
जी। जी।
ये नारायण दास जी जो मेरे से पहले थे, हाँ ये गुरु महाराज, हाँ वे ये
तो इनसे पहले इनसे पहले ये थे, ये देख लीजिए इनकी तस्वीर यहाँ पे लगी हुई है। और ये पूरी यहाँ की लिस्ट लिखी है, पहले कौन थे, सबके नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप देख लीजिए। और ग्यारहवें नंबर पर ये जिनसे हमें अभी इंटरव्यू लिया, उन्होंने मंदिर की जानकारी दी हमें पूरे मंदिर की। और आप देख लीजिए यहाँ पर सबके नाम लिखे हुए हैं। और आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं। और ये गद्दी है जिस पे ये बैठते हैं महाराज जी, तो आप देख सकते हो। और यहाँ पे पानी पीने के लिए मटके वगैरह रखे गए हैं। और ये है यहाँ पर खुला एरिया है काफ़ी। और ऊपर आप पहाड़ वगैरह देख सकते हो। और यहाँ पर भंडारा वगैरह होता है। तब यहाँ पे देखिए बड़े बड़े चूल्हे बनाए गए हैं, यहाँ पे खाना बनता है, तो देख सकते हो आप ऐसा है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे भक्त भी आए हुए हैं, आप देख सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऐसा कुछ नज़ारा है, बारिश का मौसम हो रखा है। और ऊपर से आप मंदिर आपको दिखाई दे देता रहा होगा, यहाँ से काफ़ी बड़ा मंदिर है। और ऊपर ये साइड में यहाँ पे पहाड़ है और ये है पूरा मंदिर। और इधर से पूरा गांव का नज़ारा होता है जो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस जी आप देख सकते हो ये है पूरा गांव यहाँ का। और इस मंदिर की बहुत ज़्यादा मान्यता है। और वो सियादास जी का मंदिर भी आपको दिख रहा है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ।
वहाँ से बनाया है।
ये देख लीजिए, ये दिखाई दे रहा होगा आपको सियादास जी का मंदिर। और ये है पूरा गांव यहाँ का। अब ऊपर चलते हैं, यहाँ पर महाराज के चरण चरण पगलियाँ हैं जहाँ पर उनके चरण के निशान हैं। तो चलते हैं और वो भी उनके भी आपको दर्शन कराते हैं। तो वीडियो के अंदर एंड तक बने रहिए। तो ऐसा कुछ रास्ता है, तो हम जाते हैं और आपको कराते हैं दर्शन। तो ऐसा कुछ रास्ता है। तो गाइस ये है टॉप इस मंदिर का और ये है चरण पगलियाँ जिनके दर्शन कराने के लिए मैं यहाँ पे आए। ये आप देख सकते हो, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये है उनके चरण पगलियाँ। तो गाइस ये पगलियाँ यहाँ पर देखिए सब कुछ लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। और पूरा मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार चारों तरफ से दिखा देता हूँ। तो ये आप पढ़ सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है। और ऊपर से कुछ ऐसा ये गुम्बद है, ये है गुम्बद, आप देख सकते हो। और इसके अंदर है ये। और एक बार यहाँ से आप देख सकते हो।
और यहाँ पर सफाई हो रही है, देख लीजिए। तो ये देख लीजिए यहाँ पर जितने बहन थे उन्होंने समाधि ली थी वो यहाँ पर ली थी, देख लीजिए। ये आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो, आपको साफ दिखाई दे रहा होगा। और ऊपर पहाड़ है काफ़ी बड़ा। और ये है वो गुम्बद जिसकी अभी मैंने फ़ोटो दिखाई थी आपको मेन। और इधर आप हरियाली देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा हरियाली है यहाँ पर। और अभी हम जहाँ पे खड़े हैं ये मंदिर का टॉप है। और यहाँ से मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ से ये ऐसा कुछ रास्ता है जहाँ से हम आए थे। और ये है मंदिर जो अब आप नीचे हमने आपको दिखाया था, तो देख सकते हो आप, ये है पूरा मंदिर। और ऊपर है बालाजी का मंदिर, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये है बालाजी का मंदिर। ये है भक्त यहाँ पे ये सफाई कर रहे थे अभी, तो मंदिर की सफाई यही करते हैं। और ये ऊपर से हम टॉप पर खड़े हैं, यहाँ से एक बार मैं आपको पूरा ये गांव दिखा देता हूँ। तो देख लीजिए यहाँ पर स्पीकर वगैरह लगे हुए हैं। और ये कबूतरों के लिए चुग्गा के लिए बनाया हुआ है, देख लीजिए आप देख सकते हो। और ये है पूरा गांव, आप देख सकते हो। और ये भी भक्त हैं यहाँ पे, देख लीजिए, यहाँ पे दर्शन करने के लिए आए हुए हैं। जी आपका शुभ नाम?
हरनारायण।
और आपका शुभ नाम?
संदीप शर्मा।
आपका शुभ नाम?
पुष्पेंद्र सिंह।
तो देखिए पंडित जी ने यहाँ पर गौशाला भी खोल रखी हुई है। ये गाय तो यहाँ पर है और जैसे और कोई गाय आएगी तो यहाँ पर काफ़ी सारी जगह बना के और गौशाला टाइप की बना दी जाएगी। तो अभी तो यहाँ पर एक ही गाय बंधी हुई है और कुछ समय के अंदर और भी गाय यहाँ पे आ जाएगी। तो गाइस आज हमने आपको दिखाया काफ़ी पुराना मंदिर। अगर आप नीम का थाना कभी आओ तो इस मंदिर में ज़रूर दर्शन करके जाना, काफ़ी अच्छा मंदिर है। और यहाँ पर जो यहाँ पर जो गुफा है उसके भी आपको हमने दर्शन करा दिए, जो कि बहुत कम लोगों ने देखी है। और वीडियो के अंदर आपको वो भी देखने के लिए मिल गई। और जो बाबा जी है उनके भी दर्शन जिन्होंने मौन धारण कर रखा है। तो इस वीडियो में इतना था, मिलते किसी और वीडियो के अंदर। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।